हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक और healthy breakfast recipe ragi idli, जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, नर्म है, मुलायम है, टेस्टी है, हेल्दी है और बनाने में आसान है। और इसको हम बनाएंगे फर्मेंटेड रागी बैटर के साथ। इडली तो हेल्दी होता ही है, अगर हम इसे रागी के साथ बनाएंगे तो ये आयरन और कैल्शियम से भरपूर और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है रागी। रागी इस तरीके से सरसों के बीज की तरह दिखते हैं। इसे फिंगर मिलेट या रेड मिलेट नाम से भी जाना जाता है। ये किसी भी ग्रोसरी शॉप में इजीली अवेलेबल होंगे। और ये है उसना चावल, पारबॉइल्ड राइस एक कटोरी और एक कटोरी उड़द की दाल है। अभी मैंने एक बाउल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ उसना चावल। अगर आप उसना चावल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल राइस भी यूज़ कर सकते हैं, बट मोटा वाला चावल यूज़ करना जिसमें स्टार्च ज़्यादा हो। उसके बाद ये है रागी एक कटोरी और एक कटोरी उड़द की दाल है। सबको 2-3 बार अच्छे से वॉश करना है। वॉश करने के बाद इसमें पानी डाल के, उसके पहले मैं डालूंगी हाफ टी स्पून मेथी दाना। डालकर इसे 4 से 5 घंटे के लिए हम लोग भीगने के लिए रख देंगे। अभी 5 घंटे हो गए हैं, चावल रागी दाल काफ़ी अच्छे से भीग गया है। और ये है एक कटोरी पोहा। पोहे को धो के 10 मिनट के लिए भीगने रख देना। उसके बाद इसे हम लोग चावल के साथ ग्राइंड करेंगे। अभी मैंने लिया है एक मिक्सर का जार, उसमें मैं डाल रही हूँ चावल। चावल डालकर इसको हम लोग अच्छे से ग्राइंड करेंगे। चावल ग्राइंड करने में थोड़ा सा टाइम लेता है उसना चावल, तो अभी मैंने पहले थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पोहा। पोहे की जगह आप पका हुआ चावल भी डाल सकते हैं। पका हुआ चावल डालने से भी इडली सॉफ्ट बनता है। अब इसको मैं एकदम चिकना ग्राइंड कर लूँगी। ये इडली काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और इसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी हैं। अभी मैंने चावल को अच्छे से ग्राइंड कर लिया, इसको मैं निकाल रही हूँ मिक्सिंग बाउल में। मिक्सिंग बाउल में निकालने के बाद सेम इसी जार में मैं डाल रही हूँ रागी। रागी डाल के रागी को भी हम लोग एकदम चिकना ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपके पास इस तरीके से होल रागी नहीं है और रागी का आटा है तो आप दाल और चावल ग्राइंड करने के बाद उसमें रागी का आटा मिक्स करके खमीर उठने के लिए रात भर के लिए रख सकते हैं, तब भी वो हेल्दी रहेगा। अब मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया, इसको मैं निकाल रही हूँ सेम उसी बाउल में। निकाल कर अब इसी में मैं दाल को भी डाल के ग्राइंड कर लूँगी। जैसे हम लोग नॉर्मल इडली का बैटर बनाते हैं इडली डोसे का, सेम उसी तरीके से इसको भी भिगाना है, पीसना है और खमीर उठने के लिए रखना है। अब ये दाल भी अच्छे से ग्राइंड हो गया है। अब मैं इसको भी डाल रही हूँ सेम इसी बाउल में। डालकर अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसमें अभी मैं नमक नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हम लोग तभी डालेंगे जब हमको बनाना रहेगा। ये बैटर आप बना के 1 वीक तक भी फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं।
अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब बैटर थोड़ा सा ज़्यादा है और बाउल छोटा है, इस वजह से खमीर उठने के बाद ये गिर सकता है, तो मैं दूसरे बाउल में थोड़ा सा खाली कर रही हूँ। आप चाहो तो पूरा बैटर एक टिफिन में डाल के रख सकते हैं, बट जब आप इसे ढकोगे तो इसका ढक्कन एकदम एयर टाइट नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा हवा भी जाना चाहिए, तभी इसमें खमीर अच्छा आएगा। अब मैंने इसे ढक के रात भर के लिए रख दिया है। अब नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं बैटर में काफ़ी ज़्यादा अच्छे से खमीर आया। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप 6 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। अब ये क्वांटिटी में दुगना भी हो गया, मैं आपको मिक्स करके दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं इसमें कितना अच्छा खमीर आया है और एकदम ये जालीदार बन के रेडी है। अब इससे आप जो भी बनाओ, इडली बनाओ, डोसा बनाओ, उत्तपम बनाओ, अप्पे बनाओ, सभी हेल्दी हो जाएंगे। वैसे तो नॉर्मल इडली भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, बट अगर आप रागी इडली बनाओगे तो वो बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा, क्योंकि रागी में आयरन है, कैल्शियम है और काफ़ी ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। मैं इसको भी मिक्स करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं इसमें भी उतनी अच्छी तरीके से खमीर आया है। अब इसको मैं रख रही हूँ साइड में। अब आपको जितना बनाना है उतना बैटर लेकर उसमें नमक मिक्स करके आप जो रेसिपी चाहे वो रेसिपी बना सकते हैं। अभी मैंने इसमें नमक डाला है, नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब मैं इसका बनाऊंगी इडली। तो अभी मैंने लिया है एक इडली का साँचा, इसको मैं ऑयल से ग्रीस करके इसमें थोड़ा थोड़ा करके इडली का बैटर डालूंगी। रागी में ट्रिप्टोफैन होता है जिससे वज़न कम करने में काफ़ी मदद मिलता है, क्योंकि एक बार हम लोग रागी का कोई भी रेसिपी खाते, चाहे इडली डोसा जो भी खाओ, आपको काफ़ी देर तक पेट भरा भरा रहेगा और जल्दी भूख नहीं लगेगा, जिससे वज़न कम करने में भी काफ़ी मददगार रहेगा। अभी मैंने इसमें डाला इडली का बैटर, डालकर अभी मैंने पहले ही पानी गर्म होने रख दिया है। अब इसमें मैं रख रही हूँ इडली के सांचे। रख कर 10 से 12 मिनट या तब तक जब तक कि इडली अच्छे से नहीं पकता है, मैं इसे पकने के लिए रख दूँगी। अब 10 मिनट हो गया है, 10 मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ, इडली काफ़ी अच्छे से पक गया। आप एक बार इसमें नाइफ या टूथपिक डाल के चेक कर लेना, अगर क्लीन निकल रहा है मतलब इडली बन के रेडी है। अभी इडली बन गया, मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दे रही हूँ। ये इडली आप किसी भी चटनी के साथ, नारियल की चटनी, मूंगफली चटनी या सिंपल सांभर के साथ भी सर्व करोगे ना, तो इसका कॉम्बिनेशन बढ़िया लगेगा। अभी मैं इडली निकाल रही हूँ, निकाल के आपको दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम परफेक्ट बन के रेडी है। अब आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अपनी मनचाही चटनी के साथ सर्व करें। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.